Hello and welcome to future clicks. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे canon 80D से किस प्रकार से हम बेस्ट फोटोग्राफी कर सकते हैं। कैनन के 80D पे हम कौन कौन सी वो सेटिंग्स है जिनसे एक बेस्ट फ़ोटोज़ क्रिएट की जा सकती है और जो भी इसकी फंक्शनलिटी है, जो बटन यहाँ पे आपको दिख रहे हैं उनको किस प्रकार से हम यूज में लेंगे और कौन कौन सी सेटिंग्स हम फोटोग्राफी के लिए इस कैमरे से करते हैं जिससे कि हमें एक बेस्ट फोटोग्राफी रिजल्ट मिले। तो ये इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कीजिएगा और अपने फोटोग्राफर दोस्त को भी ये वीडियो शेयर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। दोस्तों, canon 80D जो कैमरा है वो 24 मेगापिक्सल का कैमरा है और इससे हम शादी के अंदर या वेडिंग्स के अंदर या फिर इवेंट्स के अंदर फ़ोटोग्राफी करते हैं। बहुत ही अच्छा ये कैमरा है। अगर आप प्रोफेशनल अगर काम करते हैं तो आप इस कैमरे से बहुत ही अच्छी फ़ोटोज़ क्रिएट कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि वो कौन-कौन सी सेटिंग्स हैं जिनके माध्यम से हम इस कैमरे से बेस्ट फ़ोटोग्राफी कर पाते हैं। तो चलिए दोस्तों, आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पे दिख रहा है इन्फो का बटन। तो इन्फो का बटन जैसे ही आप प्रेस करेंगे तो आपके पास ये सेटिंग्स यहाँ पे कैमरे के ऊपर डिस्प्ले हो जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कैमरा Manual Mode में है। दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि प्रोफेशनल जो भी फोटोग्राफर्स होते हैं वो कैमरा को हमेशा Manual Mode में ही ऑपरेट करते हैं। तो आप कैमरे को Manual Mode में डाल लीजिए और Manual Mode में कैमरे को किस प्रकार से सेट करते हैं तो वो सारी सेटिंग्स आपको यहीं डिस्प्ले पे मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपको क्विक का बटन दिख रहा है, इस बटन को आप प्रेस कर लीजिए। सारी आपको कैमरे की जो भी इंफॉर्मेशन है या जो भी अपने को बेस्ट फोटोग्राफिक सेटिंग्स है वो अपने को यहीं पे करने को मिल जाएगी। तो चलिए ऊपर से करते हैं हम स्टार्ट। यहाँ पे आप जैसा कि देख सकते हैं कैमरा Manual Mode में है। पहला फंक्शन आपके पास है शटर स्पीड का। तो दोस्तों, आप कैमरे में शटर स्पीड और आपका अपर्चर और आईएसओ, ये तीन बेसिक चीज़ें हैं, बेसिक सेटिंग्स है किसी भी कैमरे की। ज़्यादा इसमें बताने की आपको ज़रूरत नहीं है कि ये किस प्रकार से सेट की जाती है, किस प्रकार से वर्क की जाती है। तो ये तीनों सेटिंग्स एक्सपोजर ट्रायंगल की है, जिस पे मैंने एक वीडियो बना रखा है, आप उस वीडियो को देख लीजिए, आपको प्रॉपर नॉलेज हो जाएगा कि किस प्रकार से कैमरे में शटर स्पीड, अपर्चर और आईएसओ को सेट करते हैं। तो आगे हम बात करते हैं, पहला जो आपको सेटिंग्स मिल रहा है एक्सपोजर कंपनसेशन। तो दोस्तों, ये जो सेटिंग्स है इसकी जो वैल्यू आपको मिलेगी माइनस और प्लस फाइव सेटिंग आपको यहाँ पे मिलने वाली है। यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पे अगर आप इस सेटिंग्स को माइनस करेंगे तो डार्क हो जाएगी आपकी इमेज और ब्राइटर की तरफ करेंगे तो प्लस की तरफ करेंगे तो आपकी इमेज ब्राइट होगी। ये सेटिंग्स ज़्यादातर आपको प्रोग्राम मोड में, जैसा कैमरा आप अगर प्रोग्राम मोड में सेट करते हैं या फिर शटर मोड में सेट करते हैं तो वहाँ पे आपकी ये सेटिंग्स काम में आती है। इसमें क्या होता है, जैसे आप कई बार हम प्रोग्राम मोड में क्या होता है कि कैमरा जो है वो अपर्चर और शटर स्पीड को ऑटोमेटिकली अपने आप एडजस्ट करता है। तो वहाँ पे कई बार हम देखते हैं कि अपनी फ़ोटोज़ होती है वो या तो ज़्यादा डार्कर हो जाती है या फिर ज़्यादा ब्राइटर हो जाती है। तो उस सेटिंग को अपने को कवर करने के लिए यहाँ पे एक्सपोजर कंपनसेशन में आना होता है और यहाँ से हम इसकी वैल्यू को कम या ज़्यादा करते हैं। इसके बाद दोस्तों आती है अपने पास नेक्स्ट जो सेटिंग है वो फ्लैश एक्सपोजर कंपोजिशन। तो यहाँ पे जो ये सेटिंग है ये है आपकी जो इनबिल्ट आपकी फ्लैश है इस कैमरे के अंदर, उसकी जो लाइट है उसको कम या ज़्यादा करने के लिए। यानी आप अगर यहाँ पे आएंगे, पहले इन्फो पे आ जाइए, यानी आप इस वैल्यू में जैसे ही आएंगे तो आपके पास फ्लैश की लाइट को कम या ज़्यादा करने के लिए माइनस तीन और प्लस तीन, यानी माइनस तीन की तरफ डार्कर और प्लस तीन की तरफ आपको ब्राइटर इमेज देखने को मिलती है इसके अंदर। क्योंकि आप इस वैल्यू को अगर माइनस की तरफ सेट करेंगे तो आपकी फ्लैश है वो हल्की लाइट आपके सामने जो ऑब्जेक्ट है उस पर फेंकेगी, और अगर आप ब्राइटनेस ज़्यादा बढ़ा देते हैं या फिर प्लस तीन की तरफ मूव करते हैं तो आपका जो फ्लैश लाइट है वो ज़्यादा लाइट आपका डिस्प्ले करेगा। तो इस प्रकार से आप जो फ्लैश की लाइट है, इनबिल्ट फ्लैश है, उसको यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट सेटिंग दोस्तों यहाँ पे है वाईफाई कनेक्शन की। तो यहाँ पे हम वाईफाई कनेक्शन की कोई बात नहीं करेंगे क्योंकि हम बेस्ट फोटोग्राफी सेटिंग्स यहाँ पे देख रहे हैं। इसके बाद में दोस्तों अपने पास आ जाती है पिक्चर स्टाइल्स। इस कैमरे में आपको बहुत सारी पिक्चर स्टाइल्स मिलती है, जैसे आपको यहाँ पे auto, standard, portrait, landscape, fine detail, natural, neutral, इसके अलावा फेथफुल, मोनोक्रोम। इसके अलावा आपको तीन यूज़र प्रीसेट्स भी मिलते हैं, इनको आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको बेस्ट फोटोग्राफी के लिए मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट करूँगा जो आपकी स्टैंडर्ड है और एक आपकी यहाँ पे मिल जाती है नेचुरल। ये दो पिक्चर स्टाइल ऐसी है जिनमें आप बेस्ट फोटोग्राफी कर सकते हैं। तो दोस्तों पिक्चर स्टाइल की सेटिंग्स को भी आप अपने कैमरे के अंदर सेट कर सकते हैं। आप यहाँ पे डिटेल के अंदर जाएंगे तो आपको strength, fineness, threshold, contrast, saturation, colour tone, ये सारी चीज़ें आपको अंदर मिलेगी। तो यहाँ से आप अपने कैमरे में जो पिक्चर्स हैं ले रहे हैं उनकी आप कॉन्ट्रास्ट है, उनका ब्राइटनेस है, सेचुरेशन है, उनको भी यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छी पिक्चर स्टाइल इस कैमरे के अंदर मिल जाती है। जो आपको बेस्ट लगे आप इन अलग अलग पिक्चर स्टाइल्स पे अलग अलग से प्रैक्टिस कीजिए, इससे आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलने वाला है। नेक्स्ट हम बात करते हैं दोस्तों वाइट बैलेंस की। तो इस कैमरे में आपको auto, embassy priority, Daylight, shade, cloudy, tungsten light, white fluorescent light, flash, custom और केल्विन। ये आपको वाइट बैलेंस के प्रीसेट मैनुअल्स इस कैमरे में मिलते हैं। और जो प्रोफेशनल फोटोग्राफी या फिर जो प्रोफेशनल फोटोग्राफर्स होते हैं वो हमेशा आपको मैं बता देता हूँ कि केल्विन या फिर जो कलर टेम्परेचर है उसके अंदर सूट करते हैं। तो केल्विन की वैल्यू को आप यहाँ से कम या ज़्यादा करके बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। केल्विन के बारे में मैंने एक वीडियो बना दिया है, आई बटन में मैं उसका लिंक दे रहा हूँ, आप देख लीजिए कि आपका जो कलर टेम्परेचर है वो कैमरे में किस प्रकार से काम करता है। नेक्स्ट अपनी जो सेटिंग आती है वो आती है वाइट बैलेंस का, जो ब्रैकेटिंग का अपने को फीचर मिलता है इस कैमरे के अंदर, जिससे आप कैमरे में जो कलर करेक्शन है वो शानदार तरीके से कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जैसे ग्रीनिश, मेजेंटा, स्टोन को अलग अलग तरीके से सेट कर सकते हैं। इसके अलावा आपके पास ब्लूइश और अंबर, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलती है। आप इसमें से किसी भी कलर को सेट कीजिए। ये आपको कलर को काटने के लिए ब्रैकेटिंग का ऑप्शन कैमरे में दिया जाता है। तो आप पहले वाइट बैलेंस को सेट कीजिए, कलर टेम्परेचर को सेट कर लीजिए, फिर भी आपके पास कोई प्रॉब्लम है वाइट बैलेंस से रिलेटेड तो आप इस ब्रैकेटिंग को काम में ले सकते हैं और कलर को काट सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं फोटोग्राफी से रिलेटेड अपनी जो बेस्ट सेटिंग है उनमें आता है आपका ऑटो फोकस। तो दोस्तों इस कैमरे में आपको तीन तरह का ऑटो फोकस मिलता है, जिसमें वन शॉट यानी हम जैसे आप, आपका जो सब्जेक्ट है वो एक जगह स्थिर है, मूव नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे आप वन शॉट पे ओके कर लीजिए। और अगर आपका जो सब्जेक्ट है वो मूव हो रहा है तो आप ए आई फोकस को यूज में ले लीजिए या फिर ए आई सर्वो को यूज में ले लीजिए। तो ये दोनों जो ऑटो फोकस है ये आपको जब आपका सब्जेक्ट है मूव होता है उसमें हम काम में लेते हैं, और अगर आपका सब्जेक्ट एक जगह स्थिर है तो आप वन शॉट को सेलेक्ट कर लीजिए। नेक्स्ट अपनी सेटिंग है वो है आती है ऑटो फोकस जो एरिया होता है उसकी। तो दोस्तों यहाँ पे आपको इस कैमरे के अंदर 45 ऑटो फोकस पॉइंट मिलते हैं इस कैमरे में, जिसमें से आप मैनुअल भी सेट कर सकते हैं। जैसे एक एक पॉइंट पे आप मुझे कहाँ पे स्क्रीन पे या अपने फ्रेम के अंदर फोकस को रखना है तो इससे आप मूव करवा के सेट कर सकते हैं। जो भी आपको फोकस पॉइंट चाहिए कैमरे में मैनुअल तरीके से आप कर सकते हैं। नेक्स्ट आपकी जो है वो है आपका जोन ऑटो फोकस, यानी आपको एक जोन दे देगा, इतने एरिया को आपको फोकस में रखना होता है, तो आप यहाँ पे जोन भी सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट अपना जो है वो है लार्ज जोन ऑटो फोकस, यानी आपको वर्टिकल यहाँ पे फोकस जोन मिलेगा जिसमें आपका जो एरिया है वो कवर होता है लेंस में। नेक्स्ट हम बात करते हैं वो आपका है लार्ज जोन ऑटो फोकस। तो यहाँ पे आपको तीन अलग-अलग जोन मिलेंगे जिसमें से आपको एक सेलेक्ट करना है जहाँ पे आपको फोकस आपके सब्जेक्ट पे रखना है, आपका सब्जेक्ट इस फ्रेम में कहाँ पे होता है, तो यहाँ पे आप ये सेट कर सकते हैं फोकस। नेक्स्ट है अपना 45 पॉइंट ऑटो फोकस, यानी आपका कैमरा डिसाइड करेगा कि मुझे सब्जेक्ट कहाँ पे डिटेक्ट हो रहा है, वहाँ पे मैं इसको सेट करूँ। तो ये चार ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलते हैं। तो दोस्तों मैं आपको सजेस्ट करता हूँ जो 45 ऑटो फोकस है उसको आप यूज में लीजिए वेडिंग्स के अंदर। नेक्स्ट हम चलते हैं मीटरिंग मोड। तो दोस्तों मीटरिंग मोड में आपको हमेशा इस कैमरे में इवेल्यूटिव मीटरिंग को आपको सेलेक्ट करना है जब भी आप वेडिंग्स के अंदर फोटोग्राफी करते हैं। तो नेक्स्ट जो सेटिंग है अपनी वो है ड्राई मोड। तो दोस्तों आपको यहाँ पे ड्राई मोड के अंदर single shot, high speed continue, low speed continue और silent single shoot, silent continuous shoot, इसके अलावा टाइमर का भी आपको फीचर इस कैमरे के अंदर मिल जाता है। तो दोस्तों ये जो सेटिंग्स है इनमें आपको वेडिंग्स के अंदर क्या होता है, हम सिंगल शॉट ज़्यादा क्लिक करते हैं, तो यहाँ पे आप सिंगल शॉट को ओके कर लीजिए। अगर अब कई बार मूवमेंट ऐसा आता है कि जो कोई इवेंट है वो जल्दबाजी में हो रहा है, तो आप वहाँ पे कंटिन्यूस का भी इसमें ऑप्शन है, उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं कंटिन्यू हाई स्पीड में। तो आपका कैमरा जब आप शटर बटन को रिलीज़ करेंगे तो कई फ्रेम एक साथ क्लिक करेगा, तो एक ऐसा मोमेंट आपके कैमरे में कैप्चर हो जाएगा और आपका काम हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप ये ड्राई मोड सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट जो सेटिंग है अपनी वो आती है फाइल साइज़ या इमेज क्वालिटी की। तो दोस्तों इस कैमरे में आप जेपेग और रो दोनों शूट कर सकते हैं। अगर आपको कलर ग्रेडिंग का नॉलेज है तो आप रो में शूट कीजिए, अगर आपको कलर ग्रेडिंग का अच्छा नॉलेज नहीं है तो आप इस कैमरे से जेपेग में शूट कीजिए। जेपेग को आप सिलेक्ट कर लीजिए और आपके पास जेपेग के अंदर भी अलग-अलग जैसे लार्ज, मीडियम और स्मॉल ये साइज़ है, इनमें से आप हमेशा इसको सिलेक्ट कीजिए क्योंकि इसमें बेस्ट क्वालिटी अपने को मिलती है। तो इस प्रकार से आप फाइल साइज़ को या इमेज क्वालिटी को यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से मैंने जो प्रॉपर सेटिंग्स थी कैमरे की, जो अपने फोटोग्राफी में काम आती है वेडिंग्स के अंदर या फिर इस कैमरे से हम बेस्ट फोटोग्राफी कर सकते हैं, वो सारी सेटिंग्स मैंने आपको यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर बता दी है। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह के वीडियोस आपको मेरे चैनल पे मिलने वाले हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.